नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हमारे Sindhi स्टाइल seyal phulka। ये जो सेल फुल्का आज जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये बची हुई रोटियों में से बनाए जाते हैं और हम इसे सिंधी में कहते हैं सदा सेल फुल्का। सदा सेल फुल्का का मतलब होता है पूरी पूरी रोटी को अच्छे से पकाकर हम खाते हैं। ये बची हुई रोटी में से बनाया जाता है। उसके लिए गैस को ऑन करके कढ़ाई रखते हैं। इसमें आपको डालना है दो चम्मच तेल, जैसे गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच राई, एक चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग। इसी के साथ ना आपको इसके अंदर दो बारीक कटे हुए प्याज डालने हैं और इसे भूनना है। अब देखिए प्याज को एकदम ज़्यादा लाल होने तक नहीं भूनना है, बस हल्का सा समझ लीजिए एक से दो मिनट तक, ताकि इसका कच्चापन भी दूर हो जाए और ये इस तरह से हल्का सा गुलाबी भी हो जाए। उसके बाद अब इसके अंदर आपको डालना है टमाटर। तो यहाँ पर मैंने तीन टमाटर लिए थे, अच्छे लाल लाल लीजिएगा, और इसे मैंने काट लिया था छोटे छोटे टुकड़ों में। तो टमाटर डाल देंगे, अच्छे से मिलाएंगे और साथ ही साथ ना दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची भी इसके अंदर डाल दें, अच्छे से मिला लें। अब हमें टमाटर को पकाना है, टमाटर को तो बस हमें क्या करना है, इसे ढककर धीमी आंच पर पकने देना है तीन से चार मिनट के लिए, ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। जब तक वो पक रहे हैं ना, मैंने यहाँ पर ले लिया है दही, एक कप मैंने दही ली है। इसके अंदर हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर। दही के अंदर अच्छे से मिला लेंगे। ये घर की जमाई दही है, आप मार्केट की भी ले सकते हैं और अगर हल्की सी खट्टी होगी तो भी कोई बात नहीं है। देखिए मसाले वाली दही है। अब यहाँ पर मैंने ले ली है रोटियाँ। ये गेहूं के आटे की रोटियाँ हैं जो हम रोज़ाना बनाते हैं। आप बची हुई रोटियों में से भी बना सकते हैं या ख़ास करके रोटियाँ पका लीजिए, उसके बाद बनाइए, जैसे आपको ठीक लगे। तो ये तकरीबन मैंने ले ली है आठ से दस रोटियाँ और इस पर आपको ना ये मसाले वाली दही अच्छे से लगा लेनी है। दो तरफ लगानी है, एक पूरी रोटी पर, फिर फोल्ड करने के बाद ऊपर की तरफ, फिर फिर से फोल्ड कर लीजिए। यहाँ पर लगभग तीन से चार मिनट हो गए और धीमी आंच पर ही मैंने इसे पकाया था। टमाटर सॉफ्ट हो गया था। आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। अच्छे से इसे मिला लेना है। उसके बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पानी। तो यहाँ पर मैंने इसके अंदर डाला है दो कप जितना पानी और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। पानी में देखिए उबाल आना शुरू हो गया है। तब इसके अंदर हम ये दही वाले मसाले वाली ये जो हमने रोटियाँ रखी थी फोल्ड करके वो रख देनी है। और इस तरह से रखने के बाद ये जो बची हुई मसाले वाली दही है वो भी मैंने डाल दी है। थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देंगे और इसे मिक्स नहीं करना है, बस ढककर हमें पकाना है लगभग तीन से चार मिनट के लिए। तो यहाँ पर आप देखें तीन से चार मिनट हो गए हैं और ये बढ़िया सी हमारे Sindhi स्पेशल seyal phulka, सदा सेल फुल्का बनकर तैयार है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं या पापड़ के साथ या खिचिया के साथ, और ख़ास करके ये दही के साथ बहुत बढ़िया लगती है। तो ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.